आज हम लोग epididymis यानी अधिवृषण के बारे में पढ़ेंगे। भास डिफरेंशिया शुक्र अपवाहिकाएं आपस में जुड़कर epididymis का निर्माण करता है। जो विद्यार्थी टेस्टिस वाला चैप्टर पढ़े होंगे, जो वीडियो देखे होंगे, तो उसको ये epididymis समझ में आएगा। पहले टेस्टिस वाला वीडियो को देख लीजिए, उस चैप्टर को आप बढ़िया से पढ़िए, इसके बाद आगे उससे इसको पढ़िएगा। तो कहता है भास डिफरेंशिया यानी शुक्र अपवाहिकाएं आपस में जुड़कर epididymis का निर्माण करता है, जो टेस्टिस यानी वृषण के निचले भाग में स्थित होता है। वृषण के निचले भाग में स्थित होता है। Epididymis यानी अधिवृषण पाँच से छः मीटर लंबा है ना। कोई पूछेगा कि अधिवृषण की लंबाई कितनी होती है, तो पाँच से छः मीटर। कितने? पाँच से छः मीटर। पाँच से छः मीटर लंबा एवं कुंडलित रचना है, कोलाइड इस तरह से है ना, स्प्रिंग की तरह। अधिवृषण के अत्यधिक लंबा एवं कुंडलित होने का कारण, क्या कारण है कि अधिवृषण जो है कि अधिक लंबा और कुंडलित होता है, उसके पीछे एक कारण है। क्या कारण है कि अधिवृषण के अत्यधिक लंबा एवं कुंडलित होने का मुख्य कारण है कि इसी में स्पर्म यानी शुक्राणु का संग्रहण, पोषण एवं परिपक्व होता है। शुक्राणु जो है किसके अंदर परिपक्व होता है, तो epididymis के अंदर परिपक्व होता है। शुक्राणु किसके अंदर शुक्राणु को पोषण मिलता है, तो epididymis के अंदर, है ना। शुक्राणु का संग्रहण कहाँ होता है, तो epididymis यानी अधिवृषण के अंतर्गत, है ना, उसी के अंदर। वृषण, अधिवृषण से एक नली निकलती है जिसे शुक्रवाहिका कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? शुक्रवाहिका। शुक्रवाहिका को हम अंग्रेजी में भास डिफरेंशिया कहते हैं। इस अधिवृषण के बाद हम शुक्रवाहिका के बारे में पढ़ेंगे। फिलहाल इसको आप लिख लीजिए और शुक्रवाहिका इसके बाद आपको पढ़ा रहे हैं। इसको मिटा देते हैं, ठीक है। मिटाने के बाद शुक्रवाहिका को हम लिखते हैं, ठीक है। इसको मिटाते हैं।